03 june 2019। आज बाबा के महावाक्य हैं, मीठे बच्चे अब तुम्हें संपूर्ण बनना है, कंप्लीट बनना है, क्योंकि वापस घर जाना है और फिर पावन दुनिया में आना है। प्रश्न है, संपूर्ण पावन बनने की युक्ति कौन सी है, क्या मेथड है इसका? उत्तर है, संपूर्ण पावन बनना है तो पूरा बैगर बनो, पूरा बैगर बनो, यानी देह सहित सब संबंधों को भूलो और मुझे याद करो, तब पावन बनेंगे। क्योंकि अब तुम इन आंखों से जो कुछ देखते हो ये सब विनाश होना है। जो आज तक कमाया है, जो जिसकी आशा है, ये सब खत्म होना है, विनाश होना है। इसलिए धन, संपत्ति, वैभव आदि सब भूल बैगर बनो। जो आपके पास है पर उसका भान ना रहे आपको कि मेरे पास ये प्रॉपर्टी है, मेरे पास ये है, मेरे पास ये है, सब भूल जाओ। ऐसे बैगर ही प्रिंस बनते हैं, ऐसे बैगर ही प्रिंस बनते हैं। om shanti. मीठे मीठे रूहानी बच्चों प्रति रूहानी बाप समझा रहे हैं। बच्चे ये तो अच्छी रीति समझते हैं कि शुरू शुरू में आत्माएं सब पवित्र रहती हैं, हम ही पावन थे। पतित और पावन ये आत्मा के लिए कहा जाता है, पतित शरीर पावन शरीर तो नहीं कहा जाता। तो आत्मा पावन है तो सुखी है, तो सुख है। तो बुद्धि में आता है कि हम पावन बनेंगे तो पावन दुनिया के मालिक बनेंगे। इसके लिए ही तो एफर्ट्स करते हैं, पुरुषार्थ करते हैं। तो 5000 वर्ष पहले पावन दुनिया थी, उसमें आधा कल्प 2500 वर्ष तुम पावन थे, बाकी रहा आधा कल्प। सत्य त्रेता में बिल्कुल प्योर थे, फिर रह गया द्वापर कलयुग। अब ये बातें और दुनिया में कोई समझ नहीं सकते। तुम जानते हो पतित और पावन, सुख और दुख, दिन और रात आधा आधा है। जो अच्छे समझदार हैं, जिन्होंने बहुत भक्ति की है, वो ही अच्छी रीति समझेंगे। तो बाप कहते हैं मीठे बच्चों तुम ही पावन थे, नई दुनिया में सिर्फ तुम ही थे, बाकी जो इतने सब हैं वो शांति धाम में थे। पहले पहले यानी हम पावन थे और बहुत थोड़े थे, फिर नंबरवार मनुष्य सृष्टि वृद्धि को पाती है। तो अब तुम मीठे बच्चों को कौन समझा रहे हैं? ये समझा रहे हैं आत्माओं का बाप। आत्माओं को परमात्मा बाप समझाते हैं। कब समझाते हैं? <clears throat> इसको कहा जाता है संगम, और इसको ही कुंभ कहा जाता है। है संगम युग, लोगों ने कुंभ कह दिया। कुंभ का मेला लगता है ना जो, अर्ध कुंभ वगैरह होता है ना जो। तो मनुष्य इस संगम युग को भूल गए हैं। शास्त्रों में चार युगों का वर्णन है, संगम का कोई वर्णन ही नहीं है। तो मनुष्य इस संगम युग को भूल गए हैं। तो बाबा ने समझाया चार युग होते हैं, पांचवा ये छोटा सा लीप संगम युग है, इसकी आयु छोटी है। तो बाप कहते हैं मैं इनकी वानप्रस्थ अवस्था में प्रवेश करता हूँ। जब ये साठ साल के होते हैं उसके बाद प्रवेश करता हूँ, और बहुत जन्मों के अंत के भी अंत में, श्री कृष्ण का ये लास्ट जन्म है, इसके भी अंत में। तो बच्चों को ये खातरी है ना, बाप ने इनमें प्रवेश किया है, इनकी भी बायोग्राफी सुनाई। <clears throat> बाप कहते हैं मैं बात आत्माओं से ही करता हूँ। आत्मा और शरीर दोनों का इकट्ठा पाठ होता है, इसलिए इनको कहा जाता है जीव आत्मा। इस जीव की आत्मा, अपवित्र जीव आत्मा और अपवित्र जीव आत्मा। तुम बच्चों की बुद्धि में है कि सतयुग में बहुत थोड़े देवी देवता होते हैं, फिर अपने लिए भी कहेंगे हम जीव आत्मा जो सतयुग में पावन थी वही फिर चौरासी जन्मों के बाद पतित बनी है। तो पतित से पावन और पावन से पतित, ये है चक्र जो फिरता ही रहता है। याद भी उस पतित पावन बाप को करते हैं। तो हर पाँच हजार वर्ष के बाद बाबा एक ही बार आते हैं और आकर स्वर्ग की स्थापना करते हैं। भगवान एक है, जरूर वही पुरानी दुनिया को नया बनाएंगे। क्रिएटर है ना, तो किसका क्रिएटर है? आत्मा को क्रिएट नहीं करता, नई दुनिया को क्रिएट करते हैं। फिर नए को पुराना कौन बनाता है? वो है रावण। क्योंकि रावण की, रावण ही देह अभिमानी बनाते हैं, बॉडी कॉन्शियस में रावण लाते हैं। अब दुश्मन है रावण, दुश्मन को जलाया जाता है, मित्र को नहीं जलाया जाता। तो सर्व का मित्र एक ही बाप है जो सर्व की सदगति करते हैं, उनको सब याद करते हैं, क्योंकि वो है ही सबको सदगति करने में सुख देने वाला। तो जरूर कोई दुख देने वाला भी होगा, वो है पांच विकारों रूपी रावण। तो आधा कल्प है राम राज्य, आधा कल्प है रावण राज्य। स्वास्तिका निकालते हैं ना, इसका भी अर्थ बाप समझाते हैं। इसमें पूरा चौथा होता है, चार क्वार्टर बराबर बराबर होते हैं, जरा भी कम जास्ती नहीं। ये ड्रामा बड़ा एक्यूरेट है। कोई समझते हैं हम इस ड्रामा से निकल जाएं, यानी मोक्ष मिल जाए। क्यों? क्योंकि बहुत दुखी हैं। इससे तो जाकर क्या सोचते हैं सन्यासी, क्या सोचते हैं, इससे तो जाकर ज्योति ज्योत में समा जाए या ब्रह्म में लीन हो जाए। लेकिन बाबा कहते कोई भी इस ड्रामा से बाहर जा ही नहीं सकता। बाबा कहते क्या क्या ख्यालात करते हैं, ज्योति ज्योत में लीन हो ही नहीं सकती, फिर तो आत्मा का अस्तित्व खत्म हो जाए। ब्रह्म तो रहने का स्थान है, वहां लीन होने का काम ही नहीं होता, वहां तो रहते जा करके। बाबा ने क्या क्या ख्यालात करते हैं, भक्ति मार्ग में प्रयत्न भी भिन्न भिन्न करते हैं। सन्यासी शरीर छोड़ेंगे तो ऐसे कभी नहीं कहेंगे कि वो स्वर्ग गया या वैकुंठ पधारा। हाँ, प्रवृत्ति मार्ग वाले जो परिवारों में रहते हैं वो कहेंगे फलाना स्वर्ग पधारा, यानी आत्माओं को स्वर्ग याद है ना, तुमको तो सबसे ज्यादा याद है, क्योंकि स्वर्ग में हम ही तो सब हमेशा रहते हैं।
तुमको तो सबसे ज्यादा याद है, तुमको दोनों की हिस्ट्री ज्योग्राफी का पता है और दुनिया में कोई को पता ही नहीं। तुमको भी पता नहीं था। बाप बैठ बच्चों को सब राज समझाते हैं। जो मोक्ष चाहते हैं, मुक्ति चाहते हैं, वो कुछ नहीं, अपना घर है, वो शांति धाम है, वहाँ जाना है, सिर्फ इतनी सी बात है। भक्ति मार्ग में कितने परिश्रम किए, कितने कुछ कहानियाँ बना दी उसकी। <clears throat> और फिर कहते हैं स्वर्ग नरक ऊपर है, या बाबा कहते हैं यही नई दुनिया को स्वर्ग कहते हो, पुरानी दुनिया को नरक है। ये मनुष्य सृष्टि रूपी वृक्ष है। वृक्ष का जरूर बीज भी होना चाहिए। तो बाप ही समझाते हैं पावन दुनिया कैसे पतित बनती है, फिर मैं पावन बनाता हूं। पावन दुनिया को कहा जाता है स्वर्ग। स्वर्ग पास्ट हो गया, फिर जरूर रिपीट होना है। इसीलिए तो कहा जाता है वर्ल्ड की हिस्ट्री ज्योग्राफी रिपीट होती है, अर्थात वर्ल्ड ही पुरानी से नई और नई से पुरानी होती है। तो रिपीट माना ही ड्रामा। तो ड्रामा अक्षर बहुत अच्छा है, शोभता है, हूबहू हूबहू चक्र हूबहू फिरता ही रहता है। नाटक को हूबहू नहीं कहेंगे, जो प्ले करते हैं, जैसे टैगोर प्ले होता है उसमें तो एक्टर बदल सकते हैं। पिक्चर में जो एक बार शूट हो गया तीन घंटे की पिक्चर में वही शूटिंग करेगा, दूसरा कोई ऐड नहीं कर सकते, किसी को निकाल नहीं सकते। इसलिए बाबा ने उसको कहा ड्रामा, मतलब पिक्चर बन रही है, ये पिक्चर चल रही है ये। अब कोई है ना, नाटक को हूबहू नहीं कहा जाता। कोई बीमार हो पड़ते हैं तो छुट्टी ले लेते हैं। तो तुम बच्चों की बुद्धि में है हम पूज्य देवता थे, फिर हम ही पुजारी बने। तो बाप आकर पतित से पावन बनने की युक्ति बताते हैं, जो कि पाँच हजार वर्ष पहले बताई थी। सिर्फ युक्ति क्या है? सिर्फ कहते हैं बच्चों मुझे याद करो। बाप पहले पहले तुमको आत्म अभिमानी बनाते हैं। बच्चे बॉडी कॉन्शियस से सोल कॉन्शियस बनो। पहले पहले यही पाठ देते हैं बच्चे, अपने को आत्मा समझो और बाप को याद करो। इतना तुमको याद कराता हूँ। बार बार हर murli में बाबा कहता है मुझे याद करो आत्मा समझ, तुम फिर भी भूल जाते ही हो, भूलते ही रहेंगे।
भूलते ही रहेंगे जब तक ड्रामा का अंत आए। अंत में जब विनाश का समय होगा तब पढ़ाई पूरी होगी, फिर तुम शरीर छोड़ देंगे। जैसे सर्प भी एक पुरानी खाल छोड़ देते हैं ना, तो हम भी स्व इच्छा से शरीर छोड़ेंगे। बाबा साक्षात कराएगा और लगेगा हम ट्रांसफर हो रहे हैं, कोई फीलिंग नहीं आएगी शरीर छोड़ने की। तो बाप भी समझाते हैं, तुम जब बैठते हो या चलते फिरते हो, सोल कॉन्शियस होकर रहो, देही अभिमानी होकर रहो। पहले तुमको देह अभिमान था, अब बाप कहते हैं आत्म अभिमानी बनो। देह अभिमान में आने से तुमको पांच विकार पकड़ लेते हैं। आत्म अभिमानी बनने से कोई विकार पकड़ेगा ही नहीं। तो देही अभिमानी बन बाप को बहुत प्यार से याद करना है। खाली याद नहीं करना, क्या करना है? बहुत प्यार से याद करना है, क्योंकि आत्माओं को परमात्मा बाप का प्यार मिलता है, वो भी इस संगम युग पर। इसको कहा जाता है कल्याणकारी संगम। जबकि बाप और बच्चे आकर मिलते हैं, तुम आत्माएं भी शरीर में हो, बाप भी शरीर में आकर तुमको आत्मा निश्चय कराते हैं। और बाप एक ही बार आते हैं, जबकि सभी को वापस ले जाना है। समझाते भी हैं हम तुमको कैसे वापस ले जाएंगे। तुम कहते भी हो हम सब पतित हैं, आप पावन हो। बाप आप आकर हमको भी पावन बनाओ, क्योंकि तुम बच्चों को पता नहीं है कि बाबा पावन बनाते कैसे हैं, बनाएंगे कैसे। अब जब तक बनावे नहीं तब तक क्या जाने। ये भी तुम समझते हो आत्मा छोटा सितारा है, बाप भी छोटा सितारा है, परंतु वो ज्ञान का सागर, शांति का सागर है। और कमाल की बात, तुमको भी आप समान बनाते हैं। ये ज्ञान तुम बच्चों को है जो तुम फिर सबको समझाते हो। फिर सतयुग में जब तुम होंगे तो ये ज्ञान सुनाएंगे क्या? नहीं। ज्ञान सागर बाप तो एक ही है जो तुमको अभी ही पढ़ाते हैं। अब जीवन कहानी तो सबकी चाहिए ना।
तो वो बाप सुनाते ही रहते हैं, परंतु फिर परंतु आ गया, परंतु तुम घड़ी घड़ी भूल जाते हो। तुम्हारी माया के साथ युद्ध है, तुम्हारी युद्ध किसी और से नहीं है, पांच विकारों से है। और तुम फील करते हो, बाबा को हम याद करते हैं फिर भूल जाते हैं। बाप कहते हैं माया ही तुम्हारी दुश्मन है जो तुमको भुला देती है, अर्थात भुलाना मीन्स बाप से बेमुख कर देती है। तुम बच्चे एक ही बार बाप के सम्मुख होते हो, बाप एक ही बार वर्षा देते हैं, प्रॉपर्टी देते हैं, इनहेरिटेंस देते हैं, फिर बाप को, बाप को सम्मुख आने की दरकार ही नहीं। एक बार प्रॉपर्टी दे दी फिर आने की जरूरत ही नहीं। तो पाप आत्मा से पुण्य आत्मा यानी स्वर्ग का मालिक बनाया, बस। फिर क्या आकर करेंगे? तुमने बुलाया और बाबा कहता मैं बिल्कुल पूरे टाइम पर आया और हर पाँच हजार वर्ष बाद मैं अपने समय पर आता हूँ। ये किसी को भी पता नहीं है। अब शिवरात्रि क्यों मनाते हैं, उसने क्या किया, पता किसी को भी नहीं है। इसलिए शिवरात्रि की हॉलीडे आदि कुछ नहीं करते, और सबकी हॉलीडे करते हैं, लेकिन शिव बाबा आते हैं, इतना पाठ बजाते हैं, उनका कोई को पता ही नहीं पड़ता, क्योंकि दिखते नहीं ना, सॉफ्टवेयर है ना, दिखते नहीं है। वो तो अर्थ ही नहीं जानते भारत में कितना अज्ञान है। तुम बच्चे जानते हो कि शिव बाबा ही ऊंचे ते ऊंच है, तो जरूर मनुष्यों को ऊंच ते ऊंच बनाएंगे। बाप कहते हैं मैंने इनको ज्ञान दिया, योग सिखाया, वो फिर वो नर से नारायण बना। उन्होंने ये नॉलेज सुनी है, ये ज्ञान है ही तुम्हारे लिए, ये ज्ञान है ही तुम्हारे लिए, और किसी के लिए ज्ञान शोभता भी नहीं। तुमको फिर से बनना है और कोई नहीं बनते। देवता सिर्फ हम बनेंगे।
ये है ही नर से नारायण बनने की कथा। जिन्होंने और धर्म स्थापन किए और जितने भी धर्म स्थापक हैं सब पुनर्जन्म लेते लेते तमो प्रधान बने हैं। फिर उन सब को सतो प्रधान बनना है, उस पद के अनुसार फिर रिपीट करना है। ऊंच पाठधारी बनने के लिए तुम कितना पुरुषार्थ कर रहे हो। कौन पुरुषार्थ करा रहे हैं? वो है हमारा बाप, बाबा। तुम ऊंच बन जाते हो, फिर कभी याद भी नहीं करते हो। अब स्वर्ग में थोड़ा ही याद करेंगे। ऊंच से ऊंच बाप है, फिर बनाते भी ऊंच हैं। नारायण से पहले तो श्री कृष्ण है। फिर तुम ऐसे क्यों कहते हो कि नर से नारायण बने? क्यों नहीं कहते हो नर से कृष्ण बने? पहले नारायण थोड़ा ही बनेंगे, पहले तो प्रिंस श्री कृष्ण बनेंगे ना। अब बच्चा तो फूल होता है ना, प्योर है, वो तो फिर भी युगल बन जाते हैं। महिमा ब्रह्मचारी की होती है। छोटे बच्चे को सतो प्रधान कहा जाता है। तो तुम बच्चों को ख्याल में आना चाहिए, हम पहले पहले जरूर प्रिंस ही बनेंगे। तभी तो गाया जाता है बैगर टू प्रिंस। बैगर किसको कहा जाता है? आत्मा को ही शरीर के साथ बैगर व साहूकार कहते हैं। इस समय तुम जानते हो सभी बैगर्स बन जाते हैं, यानी सब खत्म हो जाते हैं। तुमको इस समय ही बैगर बनना है, शरीर सहित। पाई पैसे जो कुछ है वो सब खत्म हो जाएंगे। आत्मा को बैगर बनना है, यानी सब कुछ छोड़ना ही है, फिर प्रिंस बनना है। तुम जानते हो धन दौलत आदि सब छोड़कर बैगर बन हम जाएंगे घर। ले तो कुछ नहीं जाएंगे ना। फिर नई दुनिया में प्रिंस बनकर आएंगे। जो कुछ भी है सब कुछ छोड़ना ही है। ये पुरानी चीज कोई काम की नहीं है। हाँ, आत्मा पवित्र हो जाएगी, फिर यहाँ आएगी पाठ बजाने। <clears throat> कल पहले मिसल। अब जितना जितना तुम धारणा करेंगे उतना उतना ऊंच पद मिलेगा। ये लॉ है ड्रामा का।
बल इस समय किसी के पास पाँच करोड़ हैं और ये सब खत्म हो जाएंगे, हम फिर से अपनी नई दुनिया में जाते हैं। यहाँ तुम आए हो नई दुनिया में जाने के लिए, और कोई सत्संग नहीं जिसमें कोई समझे कि हम नई दुनिया के लिए पढ़ रहे हैं। तो तुम बच्चों की बुद्धि में है बाबा हमको पहले बैगर बनाकर फिर प्रिंस बनाते हैं, यानी देह के सब संबंध छोड़े तो बैगर ही ठहरा ना। जब ये देवी मेरी नहीं है तो आत्मा से है क्या, खाली होगी ना, कुछ भी है ही नहीं। अभी भारत में कुछ भी नहीं है, भारत अभी बैगर यानी इनसॉल्वेंट है। फिर सॉल्वेंट होगा, फिर साहूकार बन जाएगा। कौन बनते हैं? आत्मा शरीर द्वारा ही बनती है। अभी राजा रानी भी है नहीं, वो भी इंसॉल्वेंट है। राजा रानी का ताज भी नहीं है, ना प्योरिटी का ताज ना रतन जड़ी ताज है। अंधेरी नगरी है, कहते हैं ना अंधेर नगरी चौपट राजा। अंधेर, अंधेरी नगरी है ना, क्योंकि सब सर्वव्यापी कह देते हैं। गोया सब में भगवान है, सब एक समान है, कुत्ते बिल्ले सब में है। इसको ही कहा जाता है अंधेर नगरी चौपट राजा। तुम ब्राह्मणों की रात थी, द्वापर कलयुग रात थी, अब समझते हो ज्ञान यानी दिन आ रहा है। सतयुग में सभी जागती ज्योत है, सब एनलाइटेंड सोल रहेगी सतयुग में। अभी दीवा बिल्कुल डल हो गया है। भारत में ही दीवा जलान जगाने की रस्म है। कोई मरता है तो दीवा जगाते हैं कि इसको आत्मा को लाइट रहे। कितनी अंधश्रद्धा की बातें हैं। <clears throat> और कोई थोड़ा ही दीवा जगाते हैं। तुम्हारी ज्योति उझाई हुई है। सतो प्रधान विश्व के मालिक थे, वो ताकत कम होते होते अभी कुछ ताकत ही नहीं रही है, आत्मा वीक हो गई है। फिर बाप आए हैं तुमको ताकत देने, यानी बैटरी भरती है ना, बड़ा बैटरा आया है, हम छोटी बैटरियों को फुल करने के लिए बैटरी भरती है ना। आत्मा को परमात्मा बाप की याद रहने से बैटरी भरती है। अच्छा, मीठे मीठे सिकी लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। रूहानी बच्चों की रूहानी बाप को नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार है, अब नाटक पूरा हो रहा है, हमें वापस जाना है, इसलिए इसलिए आत्मा को बाप की याद से सतो प्रधान यानी पावन जरूर बनाना है। और बाप समान ज्ञान का सागर, शांति का सागर अभी ही बनना है। दूसरा, इस देह से भी पूरा बैगर बनने के लिए, इस देह से भी पूरा बैगर बनने के लिए बुद्धि में रहे कि इन आंखों से जो कुछ भी देखते हो ये सब खत्म हो जाना है और हमें बैगर से प्रिंस बनना है। हमारी पढ़ाई है ही नई दुनिया के लिए। उसके लिए क्या करना है? वरदान। एक बाप के लव में लवलीन हो, एक बाप के लव में लवलीन हो, मंजिल पर पहुंचने वाले सर्व आकर्षण मुक्त भव। एक से आकर्षण, बाकी किसी से कोई अट्रैक्शन नहीं होनी चाहिए, कहीं भी बुद्धि मन बुद्धि फंसी ना हो। तो क्या करना है? एक बाप के लव में लवलीन हो, मंजिल पर पहुंचने वाले सर्व आकर्षण मुक्त भव। बाबा ने बताया, बाप दादा बच्चों को अपने स्नेह और सहयोग की गोदी में बिठाकर मंजिल पर ले जा रहे हैं। जा रहे हैं मंजिल पर। ये मार्ग मेहनत का नहीं है, लेकिन जब हाईवे की बजाय गलियों में चले जाते हो या मंजिल के निशाने से और आगे बढ़ जाते हो तो लौटने की मेहनत करनी पड़ती है।
तो मेहनत से बचने का साधन है एक की मोहब्बत में रहो, यानी एक बाप के लव में लीन होकर हर कार्य करो तो और कुछ दिखाई नहीं देगा और सर्व आकर्षणों से मुक्त हो जाएंगे, है ना। दिल कई जगह दिया हुआ है, फिर वहाँ वहाँ भागता है ना, इसलिए दिल किसी को नहीं देना, दिल एक दिल आराम को दो बस। दिल को आराम देने वाला एक ही है। स्लोगन, ठीक है, सब आकर्षण मुक्त हो गए, फिर स्लोगन, अपनी खुश नसीबी का अनुभव चेहरे और चलन से कराओ। आपका चेहरा बोले और आपकी एक्टिविटीज दिखाएं कि आपकी खुश नसीबी आ गई, खुश नसीब बनाने वाला आपको मिल गया है। om shanti.